Hello everyone, welcome back to my another video. So इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे how to configure telnet on a layer two switch. तो Layer 2 Switch के ऊपर हमें कैसे जो है Telnet कॉन्फ़िगर करना है, क्योंकि जब हम हम नेटवर्क प्रोटेक्शन में होते हैं तो कोई भी कॉन्फ़िगरेशन हमें डिवाइसेस पे करना हो, चाहे वो राउटर हो, Switch हो, तो उनको हमें Telnet या एसएसएच के थ्रू हम लोग एक्सेस करना होता है। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि Layer 2 Switch के ऊपर हमें कैसे जो है Telnet कॉन्फ़िगर करना है। तो सभी को पता है आप लोगों को कि जो Layer 2 Switch है उस पर हमें आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना होगा, और जो Layer 2 Switch है उसके ऊपर आईपी हम कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे वो भी देखेंगे, ठीक है। क्योंकि Layer 2 क्या एक डिवाइस ऐसा है जो कि मैक एड्रेसेस के ऊपर काम करता है, तो इसके ऊपर आईपी एड्रेस तो हम कॉन्फ़िगर कर नहीं सकते, लेकिन हमें इसके ऊपर एक आईपी एड्रेस तो चाहिए ही होगा, क्योंकि जब भी हम लोग किसी यूज़र को, किसी यूज़र से यानी किसी सिस्टम से अगर हम किसी डिवाइस को Telnet या एसएसएच करते हैं तो उसके लिए मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है वो आईपी एड्रेस है, राइट। तो आईपी एड्रेस हमें कैसे कॉन्फ़िगर करना है और फिर हमें कैसे उसके थ्रू Telnet एक्सेस करना है किसी Switch का, वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो मेरे पास एक टोपोलॉजी है लाइक this. <clears throat> तो ये टोपोलॉजी है जिसमें मैंने एक Switch लिया हुआ है जिससे दो डिवाइसेस मैंने कनेक्ट किया हुआ है। तो इस सिस्टम की आईपी है 192.168.1.1, अभी मैंने कॉन्फ़िगर किया नहीं है, अभी करूँगा। और इसका आईपी एड्रेस है 192.168.1.2, <clears throat> ठीक है। और ये मेरा एक Layer 2 Switch है जो कि 2960 सीरीज़ का है, ठीक है। तो हम इसके ऊपर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करेंगे, कैसे करेंगे वो भी देखते हैं। तो इसके ऊपर पहले हमें एक आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना रहेगा, जिसके थ्रू फिर हम उसके ऊपर Telnet इनेबल करेंगे और इन सिस्टम से इसको हम लोग एक्सेस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें इन सिस्टम्स के ऊपर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना है। तो पहले हम सिस्टम्स पे चलते हैं, आ, इस पे चलते हैं और डेस्कटॉप पे जाना है आईपी कॉन्फ़िगरेशन। तो मुझे इसके ऊपर आईपी एड्रेस देना है 192.168.1.1, ठीक है। और यहाँ पे हम आईपी एड्रेस दे देते हैं 192.168.1.2, ठीक है। तो 1.1, 1.2 इन सिस्टम के ऊपर आईपी है। अब हमें इस Switch के ऊपर भी एक आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना है। तो मैं यहाँ पे इस Switch के ऊपर जो आईपी एड्रेस कुछ भी आप दे सकते हो इसी सीरीज़ का, ठीक है। ये 192.168.1.0/24 में है, तो आप स्लैश ट्वेंटी फोर का नेटवर्क है, तो ऑब्वियसली जो आईपी मिलेगा वो फ्रॉम 1 से लेके 254, तो 1.1 मैंने यहाँ प्रोवाइड कर दिया, 1.2 प्रोवाइड कर दिया, तो 3 से लेके 254 आईपी मेरे पास फ्री पड़े हैं, तो इनमें से कोई भी आईपी हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल इस सिस्टम Switch पे जो आईपी एड्रेस दूंगा वो दूंगा 192.168.1.99। आप कुछ भी आईपी दे सकते हैं, बट मैं ये कॉन्फ़िगर करूँगा। तो कॉन्फ़िगर करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले Switch पे जाना होगा आपको, ठीक है, और इनेबल करेंगे यहाँ पे, ठीक है। और सबसे पहले आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ क्या कोई Switch के ऊपर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर है या नहीं है। तो कमांड होती है शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ और एंटर करें तो आप देखें कि यहाँ पे कोई भी इंटरफेसेस पे ऊपर आईपी एड्रेस नहीं है, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने अभी यहाँ पे ये कमांड दिया शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ, जिसमें क्या हुआ कि मुझे सारे इंटरफेसेस शो कर रहा है, ठीक है, जिन पे आईपी एड्रेस हैं और जिन पे नहीं है। फिलहाल तो अभी किसी पे नहीं है, लेकिन अगर मैं कमांड दूँ शो आईपी इंटरफेस ब्रीफ और यहाँ पे एक पाइप साइन लगा के आपको लिखना है एक्सक्लूड अनअसाइन, तो मतलब मैं ये इस कमांड से ये बताना चाह रहा हूँ कि मुझे वो इंटरफेसेस दिखाओ जिनके ऊपर आईपी एड्रेस हो, ठीक है, और एक्सक्लूड कर दो अनअसाइन, जिनके ऊपर आईपी एड्रेस असाइन नहीं है उनको एक्सक्लूड करके वो आईपी इंटरफेसेस दिखाओ जिस पे आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर है। तो आई विल जस्ट एंटर, तो मेरे कोई भी इंटरफेसेस के ऊपर आईपी एड्रेस नहीं है, ठीक है। तो Layer 2 Switch के ऊपर अगर मैं आईपी एड्रेस प्रोवाइड करना है तो इसके लिए मुझे सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाना है और मुझे Switch के ऊपर ना एक एसवीआई क्रिएट करना होगा, Switch वर्चुअल इंटरफेस, ठीक है। तो मुझे एक एसवीआई क्रिएट करना होगा, ठीक है। और मैं एसवीआई किस पे क्रिएट करूंगा, आपको पता है कि इसमें बाय डिफॉल्ट एक वीलैन बना होता है, वीलैन 1, ठीक है। तो इसी वीलैन 1 का मैं एक एसवीआई बनाऊंगा <coughs> सॉरी, और उस इंटरफेस यानी उस एसवीआई के ऊपर मैं आईपी प्रोवाइड करूंगा। तो सबसे पहले मैं वीलैन 1 के लिए एक एसवीआई क्रिएट करूंगा और इस एसवीआई के ऊपर मैं आईपी एड्रेस प्रोवाइड करूंगा 192.168.1.99। तो इस तरीके से आप एसवीआई क्रिएट करके उसके ऊपर आईपी एड्रेस असाइन कर सकते हो। तो मैं इसको कैसे कॉन्फ़िगर करूंगा एसवीआई को, तो सबसे पहले हम यहाँ पे इंटरफेस कमांड यूज करेंगे, इंटरफेस वीलैन, जो भी वीलैन का नंबर है यानी 1 है तो हम 1 बना रहे हैं, ठीक है। और यहाँ से नो शट करेंगे ताकि इंटरफेस को मुझे अप करना है। और अब आप आईपी एड्रेस प्रोवाइड कर सकते हैं, आईपी एड्रेस 192.168.1.99 और सबनेट मास्क 255.255.255.0 do right, ठीक है। एक्सक्लूड कर देते हैं, एग्जिट करते हैं यहाँ से और कमांड प्रोवाइड करते हैं show IP interface brief, pipe का साइन लगाना है, एक्सक्लूड करना है unassigned, enter. Now you can see the VLAN 1 interface हमारा रेडी है एसवीआई और इसके ऊपर हमने ये आईपी एड्रेस प्रोवाइड किया है और स्टेटस भी अप है, protocol भी अप है। अब मुझे क्या करना है, इन सिस्टम से पहले तो मैं चेक करूंगा कि ये मेरा Switch पिंग है, पिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले आप कमांड पे जाएं और लिखें पिंग 192.168.1.99, पिंग होना चाहिए ये आपके एसवीआई को। तो वेट करते हैं। तो ये देखिए Switch का जो आईपी एड्रेस है पिंग आना शुरू हो गया है। तो Switch टू जो पीसी टू है उससे भी कर लेते हैं, पिंग करते हैं 192.168.1.99 को। तो 1.2 वाले मशीन से भी पिंग होना चाहिए।
ठीक है। नाउ अब हम telnet करके देखते हैं क्या मैं इसका telnet ले पाता हूँ कि नहीं पाता हूँ। किसी भी सिस्टम पे चलते हैं, पी सी वन पे ही चलते हैं और I just say telnet 192.168.1.99 और एंटर कीजिए। तो अभी कोई भी कनेक्शन, देखिए telnet का सेशन बाय डिफ़ॉल्ट ओपन होता है, मतलब protocol ओपन होता है, बट कोई कनेक्शन आपका नहीं मिल पा रहा है क्योंकि मैंने अभी telnet कॉन्फ़िगर नहीं किया है। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट आईपी एड्रेस है, साथ में आपको एक पासवर्ड भी चाहिए होता है। तो मैं क्या करूँगा, इस Switch के ऊपर एक यूज़र नेम पासवर्ड क्रिएट करूँगा और उसकी हेल्प से मैं इस सिस्टम पे से थ्रू, इन दोनों सिस्टम के थ्रू मैं उसको एक्सेस करूँगा, ठीक है। तो एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे ये चलते हैं कॉन्फ़िगरेशन मोड कॉन्फ टी और यहाँ पे टाइप करेंगे यूज़र नेम। पहले एक यूज़र नेम क्रिएट कर लेते हैं, यूज़र नेम एडमिन कुछ भी दे सकते हो आप, पासवर्ड एडमिन। तो यूज़र नेम भी एडमिन है, पासवर्ड भी एडमिन है, ठीक है। उसके बाद मुझे यहाँ पे एक इनेबल पासवर्ड भी सेट करना रहेगा, क्योंकि जब भी हम किसी Switch को एक्सेस करते हैं थ्रू रिमोट, तो सबसे पहले आपको उसको आपका जो है यूज़र एग्जैक्ट मोड मिलता है। तो उसके बाद जब तक आप इनेबल कमांड नहीं देंगे तो आपको प्रिविलेज मोड पे नहीं जा पाओगे आप लोग बेसिकली। तो सबसे पहले यहाँ पे हम इनेबल का पासवर्ड भी सेट करते हैं, इनेबल पासवर्ड 123। मैंने इनेबल, इनेबल का पासवर्ड 123 रखा है और एक यूज़र नेम क्रिएट किया है एडमिन एंड पासवर्ड एडमिन। अब आपको telnet इनेबल करने के लिए आपको जैसे कि पता है लाइन वी टी वाई पे जाना है, number of line you you want to create, मैं 5 लाइन क्रिएट करना चाहता हूँ, तो मैंने लिखा 0 टू 4 और यहाँ पे मैंने लिख दिया log in local do write, ठीक है, एग्जिट एग्जिट, ठीक है। चलिए अब आप क्या करते हैं, इस सिस्टम से आप telnet करके देखें Switch का एक्सेस। तो मैं सबसे पहले कि मैं जैसे यहाँ पे telnet लिखूंगा और आईपी एड्रेस प्रोवाइड करूंगा 192.168.1.99 और एंटर करेंगे। देखिए यूज़र नेम पूछने लग गया, तो I will say admin and admin. तो Switch का देखिए अभी प्रिविलेज मोड आ गया ना, सॉरी ये यूज़र एग्जैक्ट मोड है। तो जब भी आप Switch को एक्सेस करते हैं तो डायरेक्टली उसको आपको क्या उनसे एक्सेस मिलता है, यूज़र एग्जैक्ट मोड मिलता है। तो मैं अगर जैसे यहाँ पे इनेबल करूंगा, एंटर करूंगा, ये पासवर्ड पूछेगा। तो पासवर्ड हमने सेट किया हुआ था 123 और एंटर। नाउ अब के पास इस सिस्टम से पी सी वन से Switch का पूरा एक्सेस आ गया। अब चाहो तो आप यहाँ से मैनेज कर सकते हो, show I P interface brief exclude unassign, देखिए ठीक है, जो एस बी हमने क्रिएट किया था। ऐसे पी सी टू से एक्सेस कर लीजिए, कमांड प्रॉम्प्ट पे जाएं, telnet लिखें 192.168.1.99, enter, admin user name, password admin, enable password 123। Now you can see switch का एक्सेस मेरे पी सी टू से भी आ गया। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, Layer 2 Switch के ऊपर telnet इनेबल कर सकते हो। तो मैं दोबारा एक बार ब्रीफ कर देता हूँ। अगर आपको telnet इनेबल करना है तो सबसे पहले आपको इसमें एक एस बी आई क्रिएट करना होगा। मैंने वीलैन वन के लिए क्रिएट किया। आप कोई भी वीलैन बना ले, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो वीलैन के यही मेंबर भी होने चाहिए जो यूज़र्स हैं, मतलब ये सिस्टम भी हैं। तो फिलहाल मैंने यहाँ पे वीलैन वन ही बनाया, अभी आप डिफ़ॉल्ट के साथ ही चलें। मैं आगे इन डिटेल में और एडवांस कमांड बताऊंगा कि कैसे आपके पास अगर डिफरेंट वीलैन के ऊपर अगर आप आईपी एड्रेस असाइन करते हैं तो कैसे एक्सेस करना है। और साथ साथ मैं नेक्स्ट वीडियो में ये भी बताऊंगा कि मैं ये चाहता हूँ कि इस Switch को सिर्फ और सिर्फ यही ही यूज़र एक्सेस कर सके थ्रू Telnet, बाकी कोई भी ना कर सके, क्योंकि हमारे नेटवर्क में जो डिवाइसेस होती हैं, ठीक है, उनको सिर्फ मैनेज करने के लिए सिर्फ और सिर्फ आईटी का ग्रुप ही होना चाहिए, मीन्स है ना। तो उसको कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, सिक्योर कैसे करेंगे, वो भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक। तो इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। आ, मैं एक बार फिर से ब्रीफ कर देता हूँ। एस बी आई वाले आपको क्रिएट करना पड़ेगा वीलैन वन के लिए, और उसके ऊपर आपको एक आईपी एड्रेस प्रोवाइड करना पड़ेगा। कुछ भी आईपी एड्रेस प्रोवाइड करो, और वो आईपी एड्रेस का जो नेटवर्क है वो इनके पास भी होना चाहिए, मतलब वो सेम नेटवर्क में होना चाहिए अभी फ़िलहाल के लिए। तो उसके बाद आप यहाँ पे Telnet इनेबल कीजिए और आप फिर उसके साथ एक्सेस कीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फिर हम लोग नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.